Things that builds your character and can change you. पहली चीज़, पीपल यू मीट. इसमें आपके पेरेंट्स, आपके भाई बहन, आपके दोस्त, टीचर्स, मेंटोर्स आते हैं। ये लोग आपकी ज़िंदगी में बहुत इम्पैक्ट रखते हैं। अब यहाँ आप अपने पेरेंट्स और भाई बहन को रिप्लेस नहीं कर सकते हैं, वो नेचुरली आपके साथ हैं। मान लो आपके पेरेंट्स टॉक्सिक या नेगेटिव हैं, ऐसा हो सकता है और ये इंडियन सोसाइटी में नॉर्मल है। आपके पेरेंट्स भी इंसान हैं, उनसे भी गलतियाँ हो सकती है और नेगेटिव होना भी एक इंसानी ट्रेट है। ऐसे सिचुएशन में आपको करना यह है कि पहले आप एक्सेप्ट करिए कि वो टॉक्सिक या नेगेटिव है और ये नॉर्मल है। उनकी बातों को आप दिल पे ना लीजिए। ये कहना बड़ा आसान है, लेकिन ऐसा करना आसान नहीं है। आप ये भी सोचिए ना, आपके पास दूसरा ऑप्शन बचा ही क्या है। आप उन्हें समझा नहीं सकते, तो उनकी नेगेटिव बातों को इग्नोर करिए और अपनी लाइफ में पॉजिटिव रहिए। आप अपने भाई बहन को समझा सकते हो, but it's hard to explain Indian parents. दोस्तों का ऐसा है, आप एक ही बार में परख सकते हो कि कौन सा दोस्त आपके लिए सही है और कौन सा नहीं। दोस्त नेगेटिव हो तो उसके लिए पहले ही मैंने एक वीडियो बनाकर रखी है कि नेगेटिव दोस्त को या दोस्तों को कैसे हैंडल करना है, आप वो देख सकते हैं। दोस्तों की बातें, आदतें हमारे अंदर भी बस जाती हैं, तो उनको भी परख कर आपको सही चॉइस करनी होगी। सेकेंड चीज़ ये है, बुक्स यू रीड. आप किताब जो पढ़ते हैं वो कैसे आपके कैरेक्टर को इम्पैक्ट करती है। बुक्स का ऐसा है, सब बुक्स कुछ ना कुछ आपको सिखाती हैं। ये भी आपकी पर्सनल चॉइस पे डिपेंड करता है कि आप कौन सी बुक्स पढ़ना पसंद करते हो। बट बुक्स जो हम पढ़ते हैं वो भी हमारे कैरेक्टर, हमारे एक्शन पर बहुत इम्पैक्ट रखते हैं। तो बेस्ट यही है, आप पॉजिटिव या सेल्फ हेल्प बुक ज़्यादा पढ़िए जिससे आपकी ज़िंदगी में पॉजिटिव चेंजेस आए। थर्ड थर्ड चीज़ ये है, थिंग्स दैट यू watch. आप क्या देखते हैं ऑनलाइन, क्या देखते हैं। अभी तो वेब सीरीज़ एंड चिल का दौर है। मैक्सिमम कंटेंट डार्क थीम पर बेस्ड है। डार्क थीम मतलब थोड़े से थ्रिलर, थोड़े से थ्रिलर ही बोल सकते हैं, और मर्डर केसेस, ये इन्वेस्टिगेशन जो बहुत ही डार्क थीम है। ये सब चीज़ें आपके सबकॉन्शियस माइंड में जाती हैं जो आपको नेगेटिव वे में इम्पैक्ट करती है। हैप्पी टू गो मूवी या सीरीज़ बहुत कम बन रही है, तो बेस्ट यही है, it's your choice to make your character wise. तो अच्छी चीज़ें देखें और अपने कैरेक्टर को सही करिए। सिचुएशंस दैट, फोर्थ चीज़ ये है, सिचुएशंस दैट यू फेस.
आप कौन सी सिचुएशन फेस करते हैं, उससे आपका कैरेक्टर कैसे बिल्ड होता है और वो आपकी ज़िंदगी को कैसे चेंज करते हैं। The more you face the more you grow. आपने देखा होगा कुछ लोग उम्र में कम तो होते हैं बट उन्हें बड़ा तजुर्बा होता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि उन्होंने बहुत से सिचुएशन फेस किए होते हैं अपनी ज़िंदगी में। सो सिचुएशन कैसी भी आए, डरिए मत, फेस करिए। हर सिचुएशन आपको कुछ ना कुछ सिखाती है। फेस करिए और आगे बढ़िए। That's it for the day. Thank you for watching, thank you for listening. अगर वीडियो पसंद आई हो तो like, share and subscribe. This is Shahnawaz on ChaltaPhirtaRadio.